आलो प्रेंड्स, आज हम बात करेंगे WATTI SINGLE FACING ELECTRICAL SYSTEM की ELECTRICAL SYSTEM में SINGLE FACING क्या होती है तो आज हम इसके बारे में डेटिल में बात करेंगे जैसा कि आपको एक सेर्किट में दिखाए गया है, एक स्टार्टर को मोटर से कनेट किया गया है जब हम इस्टार्टर को स्टार्ट करते हैं तो हमाई motor अनुर्वती है किसी कारण मस या किसी measure fault की वज़े से हो चाहसे हमारे एक phase motor side से भी чит होजाता है तो हम उसे सिंगल फैजिंग कहते हैं जिसके प्रभवन हमें motor आया रहा हिट हो जाएगी या फिर मोटर हमारी जल भी सकती है सिंगल फैसिंग की प्रोब्लम बेसिकली या तो लूज कनेक्शन की वज़ा से हो सकती है या फिर मोटर में जो करंट होती है तिनों फैस में अन बैलेंस की वज़ा से हो सकती है तो हम इस सिंगल फैसिंग प्रोब्लम को solve करने के लिए हम phase preventer का यूज करते हैं जो कि हमारे पूरे three phase system को protect करता है और कोई भी एक भी phase miss होने पर हमें circuit को separately trip कर देता है जैसा कि आपको circuit में दिखाने कोशिस किये मैंने कि हमारा जो blue अला phase है वो by chance किसी वज़े से break हो गया है तो इससे यह होगा कि हमारा हमारी जो motor है उसमें खाली दो phase ही जाएंगे जिसकी वज़े से over current होगी वो circuit हमारा trip भी हो सकता है तो इस तरह के measure fault को हम protection देने के लिए हम phase preventer का यूज करते हैं जिससे हमारी motor और हमारे circuit को extra और advanced protection मिलता है सिंगल facing की वज़े से हमारी motor भी और हीट होगी और जो हमने motor के लिए cable यूज किये वो भी और हीट हो जाएगी अगर system में कोई protection नहीं लग रहा है तो motor के साथ साथ हमारा जो भी feeder है उसमें भी major fault आ सकता है तो इसके लिए हम प्रोटेक्शन सिस्टम में वेज़ प्रिवेंटर या MPCB का यूज करके भी हम इसको प्रोटेक्शन दे सकते हैं थैंक यू फ्रेंड्स उमिद है कि ये वीडियो आपको बहुत पसंद आएगा ज़दा ज़दा लाइक करें शेयर करें अपने फ्रेंड के साथ थैंक यू जबने म के लाइबेभL 강ई का टीम बहा एक है यू उम्री नग्र टीम छशद रफशगंगा जिएक्षण शोच्छ एक यूटब्स करेंड़ फ्रेंड़, जब बहाद में करें़ जबर लाइक्शन सिस्टम में